नमस्कार साथियों, very very good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी समाजिक विज्ञान के सभी साथियों के लिए RAM SIR यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सभी साथी लाइव आ जाइए जल्दी से और आज की शानदार सी कक्षा में प्रारंभ करें हम। मुख्य परीक्षा वर्ग 2 समाजिक विज्ञान के लिए पुराने पेपर के साथ 50 एमसीक्यूज बहुत अच्छे क्वेश्चनों के कलेक्शन में आपका स्वागत है, बंधन अभिनंदन है। वाकई जैसा कि कहा था, कमिटमेंट थी मेरी आप सभी से। अब कमिटमेंट के लिए काफ़ी लोग मुझे बहुत, कुछ लोग मुझे 2020 से फॉलो कर रहे हैं, कुछ लोग 2021 से, कुछ लोग 2022 से, कुछ अभी 23 में। पर इन सब के बीच जो साथी मुझे 2018-19 से फॉलो कर रहा है उनको पता होगा मेरी कमिटमेंट में जो होता है, पता नहीं मुझे अंदर से एक ट्रस्टेड हो जाता है कि ये चीज़ बिल्कुल राइट टू टाइम पर होगी और वो वैसे ही होता है। पर ठीक है, अभी भी कुछ ज़्यादा आप लेट हुए नहीं है। फाइनली ईएसपी बोर्ड ने अपना इंट्रोडक्शन दे दिया है 2024 का। उस इंट्रोडक्शन में आपने देखा कि जुलाई अगस्त में varg-2 चयन परीक्षा की चर्चा कर ली गई है। तो अब एक टारगेट है, समय है, बस इसके बीच जो आपकी लेजी है, अकमणता है, जो अंदर से ना पढ़ने की इच्छा है, उसको थोड़ा सा आपको रोकना होगा कि पढ़ना है तो कुछ ना कुछ आपको सेक्रीफाइस करना होगा। तो सभी साथी आ जाइए लाइव। शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन सीरीज की। फटाक से आइए आप सभी लाइव। पहले आपको बता दूं कि जिन साथियों को नोट्स चाहिए हैं प्रॉपरली, तो अभी नोट्स बुला लीजिए, क्योंकि मेरे नोट्स जो हैं वो दो टाइप के नोट्स हैं। आपको मैक्सिमम 2 महीने का समय नोट्स पढ़ने के लिए चाहिए। रही बात सिलेबस की, तो देखिए मैं पूरी गारंटी लेता हूं कि 95% आपका सिलेबस यही रहेगा। इसके अलावा जो साथी चयन परीक्षा की तैयारी के लिए एप्लीकेशन पर कोर्स लेना चाहता है, नोट्स लेना चाहता है, पीडीएफ में टेस्ट सीरीज लेना चाहता है, <clears throat> यहाँ आपको कंप्लीट क्लासेस मिलेंगी, कंप्लीट नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ में टेस्ट सीरीज मिलेगी और मिलेगा प्रैक्टिस सेट, जो कि आपको मिलेगी RAM SIR इंदौर एप्लीकेशन पर। प्राइस रहेगी इसकी five six five nine nine या सिक्स नाइन नाइन। ये प्राइस नहीं है, ये ऑफर की प्राइस थी। इसके बाद आप लोग आज ही एप्लीकेशन RAM SIR इंदौर को डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल फैसिलिटी में उपलब्ध होंगी और वहाँ पर आपको कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। रही बात पदों की, तो पदों का पूरा संतुलन आएगा, पदों से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आप लोगों को एक पोस्ट का इंतज़ार करना है और उसी के लिए मेहनत करना है। एक छोटी सी बात अगर आपसे मैं कहूँ तो 150 में पीएससी पोस्टों के लिए लगातार 2 लाख बच्चों के आवेदन आते हैं हर साल, 150, 250 पोस्टों के लिए, तो 250 पोस्टों के लिए। तो यहाँ पर तो हमें काफ़ी अच्छी संख्या में पोस्ट आनी है। तो एक पोस्ट चाहिए हमें, ज़्यादा पोस्टों से मतलब नहीं है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी साथियों का।
युवराज राणा जी नमस्कार, राम राम सभी का। सविता रजक जी को राधे राधे, कृष्णा जी राधे राधे, परी जी जय हिंद, बहुत स्वागत है, वेरी वेरी गुड इवनिंग। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन को सीरीज के लिए। पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर है एफ डी आई। अब यहाँ पर आप लोग पहले तो इसको पढ़ लीजिएगा क्योंकि फुल फॉर्म में पहला वर्ड आपका है एफ। एफ से फाइनेंस होता है, फाइनेंशियल होता है, फाइनेंसिंग होता है, फॉरेन होता है या फॉरेक्स होता है, ठीक है। तो उसके बाद development, data inter intertech, direct investment या डायरेक्ट इंटीग्रेशन, ये आप सभी को पता है, वैसे मैं बता भी चुका हूँ ये क्वेश्चन एक दो बार। तो आप लोग जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए कमेंट में। और स्वागत है सभी जी। Okay, tiger tiger of Vindhya, okay Pradeep ji जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका प्रदीप जी। कृष्णा जी आपका भी, युवराज जी क्वीन ऑफ केमिस्ट्री या किंग ऑफ केमिस्ट्री सुना है, क्वीन ऑफ केमिस्ट्री, क्या बात है, बहुत बढ़िया। ललित जी, कृष्णा जी बहुत शानदार, सुधा जी का भी स्वागत है, गुड इवनिंग वेरी वेरी आपको सुधा जी। ठीक है, तो देखिए सभी को पता है कि एफडीआई एक फंडिंग एजेंसी है जो कि हमें फंडिंग करती है, सॉरी ये क्या है, एक प्रकार का इन्वेस्टमेंट करती है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का काम करती है ये। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सी। अब ऐसी कंडीशन में आप हिंदी को ज़्यादा रेफरेंस ना दें क्योंकि इंग्लिश टू इंग्लिश ज़्यादा समझ में आता है, तो ऐसी कंडीशन में आप इंग्लिश वर्ड को ज़्यादा अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सेकेंड क्वेश्चन। वाह यार क्या प्यारा क्वेश्चन आ गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन आया आपके बीच में। Which constitutional amendment act lowered the voting age from to eighteen twenty one to eighteen, मतलब किस संविधान संशोधन ने 21 साल से घटा करके 18 साल कर दी थी। बहुत शानदार, जय श्री राम ललित भाई, स्वागत है। और आप लोगों ने पढ़ा होगा कि टू थ्री टू सिक्स जो आपका अनुच्छेद टू टू थ्री सिक्स है, इसमें आपका दिया गया है क्या, इलेक्शन कमीशन, और उसी के दो अनुच्छेद बाद अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर कहा गया है कि इट इज़ कंपलसरी कि जाति जाति गुण या किसी भी आधार पर आप किसी को वोटिंग करने से मना नहीं कर सकते। भाग यहाँ पर आपका आता है फिफ्टीन भाग में ये दिया गया है अनुच्छेद क्रमांक 326 में। बहुत बढ़िया। चलिए आंसर आना शुरू हो चुके हैं। कविता रजक जी का पहला ए है, ललित जी का अभी नहीं आया है, कृष्णा जी ए, जितेंद्र जी बासठ साल, सॉरी बासठ व संविधान। चलिए जवाब दीजिए आप लोग, बहुत शानदार। सो गाइस 1989 में यह संविधान संशोधन किया गया था, उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सिक्सटी वनवा संविधान संशोधन। और सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन दिल्ली को एक राजधानी बनाने का दर्जा देता है। दिल्ली जिसे उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बारह में राजधानी की गई थी, जो आपकी कोलकाता थी, कोलकाता से 1912 में दिल्ली दरबार आयोजित किया गया था, महारानी विक्टोरिया जी आई थी। इसी समय कलकत्ता से राजधानी 1912 में बनाई गई, लेकिन 69 बार संविधान संशोधन करके फाइनली हमने राजधानी बना करके इसे संवैधानिक किया था।
तो राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? सिक्सटी वनवा संविधान संशोधन इज़ द राइट आंसर. अच्छा क्वेश्चन था। ओके, अब ये आप लोगों पे बन जाना चाहिए, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है इस क्वेश्चन के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी या कौन सी प्रमुख पशु प्रजाति है जिसका संरक्षण दचीगामा राष्ट्रीय उद्यान में किया जाता है? तो दचीगामा राष्ट्रीय उद्यान में किस संरक्षण का या किसका संरक्षण किया जा रहा है? गोल्डन ओरियल का, हंगुर या हंगुल या कश्मीरी हिरण का, चितराला का या कस्तूरी हिरण का? ठीक है, आंसर करिए। ईसु सिंह जी, क्या प्यारा नाम है, ईसु है कि आईसू? बढ़िया नाम आपका। ललित जी, कृष्णा जी, कविता रजक जी, प्रदीप जी, बढ़िया। प्रदीप जी बहुत बढ़िया, शानदार भाई। कृष्णा जी बहुत बढ़िया, ललित भाई बहुत बढ़िया, अच्छा परफॉर्मेंस है आप लोगों का। ओके, बहुत शानदार। नमस्कार रवि जी, नमस्कार, स्वागत है आपका रवि भाई। ईसु जी थोड़ा सा कोशिश करिए, आपने कोशिश अच्छी की है हालांकि, ठीक करिए आप आंसर को। कविता जी, सुधा जी बहुत बढ़िया। सो राइट आंसर आपका कंगुल हो जाएगा, कश्मीरी हिरण हो जाएगा, क्योंकि ये जो है ये विलुप्त होने की कगार पर है और विशेष तौर पर इसे राष्ट्रीय या राजकीय हिरण, राजकीय पशु भी घोषित किया गया कश्मीर का हंगुल को। तो राष्ट्रीय जो दचीगामा राष्ट्रीय उद्यान है ये भी वहीं पर है, कश्मीर में ही है, और यहाँ पर विशेष तौर पे हंगुल का और कश्मीरी हिरण जिसे कहते हैं इनका संरक्षण किया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास में, क्वेश्चन ही बहुत अच्छा है। इसमें ने इस आयोग ने, ठीक है, किस आयोग ने सिफारिश की कि राज्यपालों की नियुक्तियों में सख्ती से पक्षपाती नहीं की जानी चाहिए? राज्यपालों की जो नियुक्ति होती है उस वो किसी राजनीतिक संरक्षण के अंतर्गत नहीं होनी चाहिए, उनको अपने हिसाब से राजनीति होनी चाहिए। चलिए, तो ये किस सर, किस आयोग की कहावत है या किस आयोग ने कहा था, ये आपको बताना होगा। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। उन्नीस सौ तिरासी में बिल्कुल आया था, सही बात है। चलिए, नहीं भैया ये कौन आंसर लगा रहा है अभी? प्रदीप जी क्या कर रहे हैं यार आप लोग? इस क्वेश्चन में तो मैं कहूँ अगर आपसे काफ़ी चीज़ें आप लोगों ने, ये कमीशन आपने अभी तक पढ़ा नहीं है।
इसकी तो चर्चा अनुच्छेद दो, टू फाइव टू में तक चर्चा की गई है। आपने अभी अच्छे से संबंध नहीं पढ़ा है। राज्यों और केंद्र, आपको पता है ना कि केंद्र और राज्यों के संबंध की स्थापना टू फोर सेवन से स्टार्ट होती है और आगे तक जाती है। तो केंद्र और राज्य के संबंध में बहुत सारे अनुच्छेद या बहुत सारे आयोग बनाए गए हैं और इसी आयोग में जो सबसे महत्वपूर्ण आयोग रहा है वो रहा है सरकारी आयोग उन्नीस सौ तिरासी का। इस आयोग ने चुनाव, इस आयोग ने बहुत सारी बातों को क्लियर किया, जैसे कि जो यूपीएससी एग्ज़ाम कराती है, आईएएस बनाती है, उनको जब स्टेट में नियुक्त किया जाता था तो कई बार स्टेट उनके ऊपर हावी हो जाता था और सेंट्रलाइजेशन चीज़ें नहीं हो पाती थी। तो सेंटर का मतलब जो दिल्ली में बैठे लोग हैं और जो मध्य प्रदेश में हैं, इनके बीच सामान्य बनाने के लिए सरकारी आयोग की स्थापना की गई थी या गठन किया गया था। सो राइट आंसर यहाँ पर आपका क्या होगा? C is the right answer. Okay, कोई बात नहीं, गलत हुआ चलता है एक आध क्वेश्चन में, पर ध्यान से आंसर लगाना आप लोग। तो हटा दीजिए। हाँ यार, ये क्वेश्चन शायद आप लोगों पे बन जाए, बन क्या जाए, बन ही जाना चाहिए। क्वेश्चन रिपीटेड है मेरे हिसाब से तो, क्योंकि ये क्वेश्चन 2023 में कराया था मैंने आपको, जब अभी 2023 का एग्जाम पेपर करा रहा था तब उस टाइम पर ये मैंने आपको पेपर कराया था। बढ़िया क्वेश्चन है, बन जाना चाहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्वेश्चन क्रमांक कौन सा है ये? ये क्वेश्चन है आपका सिक्स नंबर का, सिक्सटीन क्वेश्चन है, नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, बढ़िया मिलाइए और आंसर बताइए। ओके, संविधान पल्ले पढ़ाना बहुत आसान है प्रदीप भाई। संविधान डिपेंड करता है उसके भाग पर, भाग डिपेंड करते हैं। कविता जी बढ़िया, Sarla ji very very good evening. Sarla ji, depend करता है आपके भाग कितने हैं, पच्चीस, पच्चीस भागों को डिवाइड कर दो उनके अनुच्छेद से किस भाग में क्या दिया, तोड़ तोड़ के याद करो आप। इतने भागों में इस भाग के अंतर्गत भाई संविधान में दिया गया संघ और राज्य क्षेत्र, इसमें मौलिक अधिकार हैं, और एक एक अनुच्छेद को पढ़ लो बस, एक एक अनुच्छेद याद है समझ लीजिए आपको पूरा संविधान पता है। बहुत बढ़िया, क्या बात है, शानदार। <clears throat> एक नंबर जवाब आ रहा है सभी लोगों का। अविका जी, ईसु जी, कविता जी, परी जी, ईसु जी, जितेंद्र जी, आजकल के नाम कितने शॉर्ट हो चुके हैं, कितने शॉर्टकट नाम हैं। बढ़िया, बताइए शॉर्टकट नाम कितने प्यारे नाम हो चुके। कृष्णा जी, जितेंद्र जी बहुत बढ़िया। पहले तो होता था घनश्याम कुमार शर्मा, पहले बहुत अच्छे नाम होते थे, जैसे प्रेम नारायण पटेल, तो वो एक पूरा ऐसा लगता था जैसे बस्ती एड्रेस, पूरा एड्रेस है नाम में, पर अच्छा लगता था। ईश्वर के नाम हमेशा प्राथमिक, ध्यान रखना प्राचीन नाम आपको जितने भी, प्राचीन तो क्या हज़ारों साल पुराने की बात नहीं, आप बीस साल पहले की भी नाम देखेंगे ना, सबसे ज़्यादा आपको प्योरिटी भगवान की दी जाएगी, भगवान के नाम को ज़्यादा रखा जाता था।
ओके सो राइट आंसर देखिए भाई, किताब उल हिंद, किताब उल हिंद हिंद की खोज, भारत की खोज नाम से किताब लिखी थी, ये अलबदूनी ने लिखी थी, ये आया था मोहम्मद बिन कासिम के साथ में, अरब से आया था। रहला पुस्तक है इब्न बतूता, किब्न बतूता, जो कि मोरक्को देश से आया था। हुमायूं नामा जो है ये गुलबदन बेगम उनकी बहन ने लिखी है, बादशाह नामा लाहौरी ने लिखा है, बहुत आसान था। Fourth is the right answer, पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, चौथे, तीस, तीसरे का चौथा और चौथे का तीसरा। ठीक है, क्रॉसिंग थी आपस में, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए जी बिल्कुल, मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने किसको, इब्न बतूता को क्या किया था? नहीं नहीं, इब्न बतूता नहीं, हाँ इब्न बतूता को काजी नियुक्त किया था अपना। चलिए बढ़िया क्वेश्चन ये भी आ गया आपके लिए। <clears throat> अब इसको मैं छोड़ देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन काम का नहीं समझ में आ रहा। चलिए ये क्वेश्चन आप लोगों पे बन जाएगा, जियोग्राफी का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अभी मैं आपको ये जो द्वीप हैं, भारत के द्वीप, भारत के द्वीपों के बारे में कल या परसों में पढ़ा रहा हूँ, मैं उसी को प्रिपेयर कर रहा हूँ पीपीटी में, अच्छा पढ़ाऊंगा। जितने भी भारत के द्वीप हैं छोटे छोटे, जैसे माजुली द्वीप है, असम का छोटा सा द्वीप है, है ना, अंडमान निकोबार द्वीप हो गए आपके, और भी द्वीप हो गए, इन पे पढ़ेंगे। तो जो अंडमान निकोबार द्वीप है आपकी खंबात की, पश्चिम बंगाल की खाड़ी में, इस द्वीप समूह पर एक पर्वत श्रृंखला है जो कि जलमग्न है, मतलब उसका बहुत सारा हिस्सा डूबा हुआ है और कुछ हिस्सा उसका ऊपर है। तो यहाँ पर आपको बताना होगा कि उसका नाम क्या है। अराकान योमा है, अस्काई चीन है, पेंगू योमा है, या फिर तियान शान है। वाह यार, बहुत बढ़िया। <clears throat> गोपाल जी क्या पूछ रहे हैं? आएंगे आएंगे सर, मैं वीडियो में इतनी ज़्यादा जानकारी दे देता हूँ कि मुझे नहीं लगता कि उसके बाद मैं किसी को कुछ बताऊँ। मेरा वीडियो इसलिए 20 मिनट का जाता है अगर मैं कोई इन्फॉर्मेशन देता हूँ, और फिर मैंने आज कोई वीडियो नहीं बनाया, कल भी नहीं बनाया था, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि बार बार मुझे वीडियो ना बनाना पड़े। तो बड़ा वीडियो होता है तो आप लोग स्किप कर करके देखते हो, फिर बीच में जानकारी देखते नहीं हो, फिर मुझसे पूछते हो कहीं कॉल पे, कहीं मैसेज में। अतुल कुमार रजक जी, मैथ का टाइमिंग है शाम को छः बजे से। सरला जी थोड़ा सा ठीक करिए। अभिका जी बहुत बढ़िया, शानदार। अशोक जी भी थोड़ा ठीक करिए। कल आ जाएगा सचिन जी, कल। <clears throat> आवाज़ तो आया नहीं क्योंकि आज आना था। चलिए यहाँ राइट आंसर जो है वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, अराकान योमा नाम सुना होगा कितनी बार, तो यूट्यूब पर, टेलीविज़न पर हर जगह अराकान योमा की चर्चा की जाती है, लोग घूमने जाते हैं, ट्रेवल वीडियो बनाते हैं अराकान के लिए। अराकान योमा कहाँ पर है? ये है आपका बंगाल की खाड़ी में, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर। चलिए अब हमारे आसपास का क्वेश्चन आ गया है। खजुराहो के मंदिरों की वास्तुकला के संबंध में कौन सी बात सही नहीं है, ये आपको बताना है। एक बात जो ऐसी है गलत है, एक गलत बात को बताइए जो कि धार्मिक नहीं है, कहीं ना कहीं इसका गलत interpretation. What is not true about the art and architecture of temple of Khajuraho? Give a right answer of following option. Khajuraho temple content erected and inside of the temples. Temples were made by the <clears throat> sandstone. It was built a Nagara style of the architecture. The columns, columns and the architecture were built with the megaliths. Megaliths. Okay, चलिए इसी चैनल पर ही होती है। बढ़िया, बहुत शानदार। मैं नहीं पढ़ाता भैया, गणित पढ़ाते हैं स्वप्निल प्यासी सर आपके। अरे सर मैं बोल चुका हूँ, आएँगे आएँगे आएँगे। गोपाल जी का उत्तर क्या हुआ? गोपाल जी का जो प्रश्न है उसका जवाब है बिल्कुल आएँगे। अब आगे से आप मैसेज नहीं करिएगा अभी फ़िलहाल, मैं यहाँ दो बार बोल चुका हूँ उस चीज़ के लिए। इसका जो राइट आंसर दोस्तों क्या होगा, देखिए यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर दो तरीके से, पहली तो पंचायतन शैली में बने हैं तो ये जवाब तो नहीं होगा। पंचायतन शैली एक बहुत विशेष शैली होती है, नागर शैली और गांधार शैली से अलग शैली होती है पंचायतन शैली, मतलब मुख्य मंदिर के आसपास आपको मंदिर मिलेंगे, इसे पंचायतन शैली कहते हैं। तो यहाँ पर दो प्रकार के मंदिर हैं, राजा धंग ने बनवाए हुए थे। पाश्चात्य या उत्तर पश्चिम के मंदिर होते हैं, जैसे पार्श्वनाथ का मंदिर है, विश्वनाथ का मंदिर है, चतुर्भुज मंदिर है और खजुराहो, बहुत सारे मंदिर हैं। पर यहाँ पर एक बात कही है कि कामुक कला की बात की गई है, ये गलत है। अब आप कहेंगे सर ये क्यों कह रहे हैं आप गलत है, बाहर के लोग तो वैसे इसी चीज़ के लिए आते हैं। पर यहाँ जो बात की गई है कि ये सत्य नहीं है, मतलब ठीक है, एक सेकेंड, मतलब ये जो बात यहाँ पे ये भी है, नागर शैली का भी हो सकता है वहाँ पे मंदिर बने होंगे, पर ये जो विशेष बात है कि मंदिर के अंदर, अब बात की जा रही है कि मंदिर की कला के दृष्टि से, तो मंदिर में जो कला है उसके लिए ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं है, ये बहुत रॉन्ग बात कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, बलुआ पत्थर हो, नगाड़ा शैली छोटी मोटी हो, और वास्तुकला के लिए मेगालिथ, मेगालिथ का मतलब ही पत्थर होता है। देखो अगर आप कहते कि खजुराहो में, खजुराहो में, तो खजुराहो में हो सकता है कि ये चीज़ मिले आपको, पर खजुराहो के मंदिरों में ये चीज़ मिलेगी तो ये गलत है। ये है एक्सेप्टेड क्वेश्चन, यहाँ राइट आंसर जो है वो ये ए हो जाएगा आपका, ना कि आपका यहाँ पे दूसरा कोई होगा। बाकी ये सब चीज़ें तो मैनेजेबल हैं, मंदिर के अंदर ये छोटी-छोटी चीज़ें मिल सकती हैं, पर ये चीज़ गलत है। खजुराहो में है लेकिन खजुराहो के मंदिरों में ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, वो बन भी जाएगा। दसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान स्तूप, मठों, मंदिरों और स्तंभों के लिए फेमस है?
ओके, बढ़िया जवाब ललित जी, बहुत बढ़िया स्टार्टिंग, शानदार। देखो क्या होता है ना कि बहुत सारे मंदिर बने हैं तो ये शैली जो है हो सकती है, पर पंचायतन शैली आंसर लगाना, कभी भी पूछा जाए कि खजुराहो के मंदिर की शैली कौन सी है तो पंचायतन मुख्य शैली है ये, बाकी हो सकती हैं एक आध मंदिर बना हो तो आंसर। सच्ची सच्ची बताओ, एक बच्चे का वीडियो वायरल नहीं हो रहा है कि उसमें कहते हैं कि आपके बड़े भैया पढ़ते नहीं हैं, तो वो छोटे से लड़के को स्कूल में उठाते हैं, प्राइमरी के स्कूल का बच्चा, तो बोलते हैं कि भैया हम बताएँ सर, बोले हाँ, बोले ये खेलत करे हैं, पढ़ाई नहीं कर रहे, फुटबॉल खेलत हैं। अब टीचर पूछे आप क्या करते हो, तो बोले हम पढ़त हैं। बोले सच्ची बताएं हम, तो यहाँ सांची को कुछ लोग जो है राइटिंग में सच्ची लिख रहे हैं, इसीलिए मुझे याद आ गया। यहाँ पर महामोगलायन और सारिपुत्र जो उनके शिष्य थे आपके गौतम बुद्ध जी के, उनकी अस्थियाँ रखी गई हैं और इसकी जो खोज की थी वो 1818 में डेंजर जी ने की थी। सांची जिसका स्तंभ बनवाया था राजा अशोक ने, मरम्मत कराई थी पुष्यमित्र भार्गव ने। स्तूप है, बड़ा है और बेतवा नदी के किनारे बना हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल नहीं, लेकिन क्या है देखो, अगर आप एक बात बताएं आपको, ये भी बन जाएगा आप लोगों से, गीत गोविंद के लेखक हैं जयदेव, और जयदेव किसके दरबार में रहते थे ये आपको मुझे बताना है। सरला जी ने देखा होगा, हाँ हाँ ओके। अगर आपसे मैं कहूँ कि बाहर के देशों के लोग 100 लोग आए मध्य प्रदेश घूमने के हिसाब से, तो 100 लोगों में से 95% लोग सिर्फ खजुराहो जाते हैं, बताओ आप। जबकि खजुराहो से भी अच्छी चीज़ें हैं, तो खजुराहो ही जाते हैं, पर उनका इंटेंशन मंदिर की तरफ नहीं होता, वो गलत, वो थोड़ा सा रचनात्मक चीज़ों को देखना चाहते हैं, इसीलिए रचनात्मक तरीके से खजुराहो फेमस है। मंदिर तो बहुत प्राचीन है, बहुत प्यारे हैं, चंदेल वंशों ने बनवाए थे, चंदेल राजाओं ने, बहुत प्यारे मंदिर। ओके, सो राइट आंसर यहाँ पर जो है, हम्म, रीना जी बहुत स्वागत है आपका भी, जय श्री राम रीना जी। अरे भैया मरे, गीत गोविंद के लेखक हैं जयदेव, और ये जो वंश है इसकी राजधानी थी लखनौती, इतना समझ जाइए, लखनौती इनकी राजधानी का नाम था, लखनौती, ठीक है, इसे नदियाँ भी कहते हैं, बंग, ठीक है। और ये जो था, इन्होंने अपनी जो मातृभाषा थी उसे हिंदी बनाया। इस वंश के अंतिम शासक का नाम था भल्लाल सेन, और इस वंश, इस वंश को अंतिम हिंदू शासक कहा जाता है बंगाल का। पाल वंश नहीं है, पाल वंश तो बौद्ध धर्म था, या बौद्ध का उसके बाद ये अंतिम हिंदू बंगाल का शासक, जैसे आपका अंतिम वो होता है ना, वैसे।
क्या बात है ललित जी, मिमिक्री आर्टिस्ट में भैया मेरे अंदर बहुत कला है, हर चीज़ के परिपूर्ण हैं हम। चलिए राइट आंसर इज बंगाल के लक्ष्मण सेल, लक्ष्मण सेल के दरबार में थे ये। प्रणाम बबीता जी, स्वागत है आपका, जय श्री राम, नमस्कार, जय हिंद। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटीन क्वेश्चन, फोर, ट्वेल्व क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व नंबर का। Article 356 of constitutional is relative to the imposition of rule in state. तो संविधान में फाइव ये तो बन जाएगा यार, कोई बड़ी बात नहीं, बढ़िया आंसर है। हालाँकि एक बहुत बड़ी क्षति हुई है जैन धर्म से अगर मैं देखूँ, क्योंकि मैं काफ़ी चीज़ों को बहुत फॉलो करता हूँ जैन धर्म की और काफ़ी चीज़ों की, क्योंकि जैन धर्म ही एक वर्ल्ड का ऐसा धर्म है, मैं कहूँ अगर, कि जितनी साधकता, साधन जो साधकता है, जो जो एक तरीके से सारी चीज़ें चूँकि सनातन से ही निकले हुए हैं, लेकिन इतनी कठिन परिश्रम करना बहुत बड़ी बात है। एक समय हम जब देखा करते थे, सुनते थे ऐसी कहानियों को, जैसा आज जैन मुनि ऋषि करते हैं, ऐसा हम कहानियों में पढ़ते थे कि पहले के संत जाते थे, हिमालय पर रहते थे, निर्वस्त्र रहते थे, बिना कपड़े बिना खाने पीने रहते थे। वैसा आज हमें कहानियों की चीज़ें लाइव देखने को मिलती हैं। विद्यासागर जी महाराज का कितनी बड़ी हस्ती थी पूरे विश्व के लिए ऐतिहासिक तौर पे, क्योंकि इतनी साधना किसी धर्म में नहीं है, किसी धर्म के लोग नहीं कर सकते इतनी कठिन परिश्रम। बाकी बहुत बड़ी बात है, मतलब एक बहुत बड़ी क्षति है भारत के हिसाब से तो। चलिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति हो जाएगा। बढ़िया आंसर है, राइट आंसर इज ए, सभी को पता है। अगला क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन तो उस हिसाब से सही था लेकिन इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। ये मैं आपको जब आपकी क्लास लूँगा आखिरी में, जब आपका एग्जाम होगा, तब मैं आपको ये आंकड़े वाकड़े जितने भी होंगे, इकोनॉमी वाले आंकड़े, जीडीपी आंकड़े, पर कैपिटल इनकम क्या है हमारी, जीडीपी क्या है, कितनी ग्रोथ रेट है, कितना हमारा टर्नओवर है, कितनी हमारी अर्थव्यवस्था की परसेंटेज है, वो मैं बता दूँगा बाद में आपको, ठीक है। चलिए ये अच्छा क्वेश्चन है। आरबीआई के लिए जो होता है, आरबीआई किसके लिए आखिरी कर्जदाता होती है? आखिरी का मतलब ये हो गया कि आरबीआई किसको कर्ज आखिरी तौर पर, मतलब और कोई कर्ज नहीं देता इनको, तो किसको कर्ज देती है? किरण जी स्वागत है आपका।
ओके तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा आप लोगों का? वाह यार, शिवशंकर जी, ईसु जी, किरण जी, कविता जी, कृष्णा जी, प्रदीप जी, बबीता जी, ललित जी, रीना जी, अविका जी। राइट आंसर सभी का कमर्शियल बैंक ही होगा, क्योंकि सरकार को ज़रूरत पड़ती है तो आईएमएफ से ले लेते हैं ये लोग, वर्ल्ड बैंक से ले लेते हैं, ठीक है। और और भी सारी संस्थाएँ हैं, जी ट्वेंटी सभी लोग करते हैं इसके लिए। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक चूंकि सरकारी बैंक है तो सरकार से लेगी, सरकारी बैंक सरकार से लेगी, पर ज़रूरत पड़ती है यहाँ पर किसको, फाइनेंशियली कमर्शियल बैंकों को, जैसे कि सीबीआई, सॉरी एसबीआई हो गया, ये सभी कमर्शियल बैंक में आती हैं। कल्हण की राजतरंगिणी किस भाषा में लिखी गई पुस्तक है? बढ़िया, सबसे बड़ा ग्रंथ माना जाता है इस पुस्तक को। अशोक जी बढ़िया, ललित जी, बबीता जी, रीना जी, वाह यार। चलिए राइट आंसर क्या होगा? देखो प्राकृतिक भाषा में तो सबसे ज़्यादा जैन धर्म लिखे गए हैं, देवनागरी तो लिपि है, संस्कृत भाषा है, पाली भाषा बौद्ध धर्म की भाषा है। तो संस्कृत की सबसे बड़ी रचना मानी जाती है कल्हण, जो कि राजतरंग लिखते हैं। हर्ष किसके दरबार में रहते थे? कल्हण किसके दरबार में रहते थे? रीना जी, परी जी, कृष्णा जी, ललित जी, बबीता जी, सरला जी, प्रदीप जी, कविता जी, अशोक जी, सभी आंसर बताइए कि कल्हण जो लिखते, कल्हण जी रहते थे किसके दरबार में रहते थे। उसके बाद मुझे आप ये बताएंगे कि जो एनईपी है, एनईपी मतलब होता है नॉन इनकरप्टेड प्रॉफिट, ऐसा कुछ होता है इसका मतलब, ठीक है। तो एनईपी जो है इसकी शुरुआत किस साल में की गई थी? राजा हर्ष के, बहुत बढ़िया अशोक जी। हर्यक वंश के महान शासक, वर्धन वंश के कहें या हर्यक वंश के कहें, महान शासक बहुत बढ़िया, शानदार। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर भी बताते जाइए। राजा हर्ष, अशोक जी, कविता जी, बहुत बढ़िया। ओके, इसका आंसर अविका जी भी बता रही हैं, रीना जी ए बता रही हैं, शिवशंकर जी भी ए बता रहे हैं।
अच्छा आप लोग ये बताइए मुझे कि कितने कितने घंटे आप लोग पढ़ रहे हैं। ये चीज़ हालांकि मैंने अभी तक आपसे पूछी नहीं है। इस क्वेश्चन का जब आपका आंसर हो जाए तो मुझे जवाब बता देना, वैसे इसका मैं बता देता हूँ। चलिए, 1991 में जब एलपीजी लाए थे उसी समय हमने एनईपी भी ला लिया था और इसके माध्यम से देश में एक विशेष प्रकार की कवरेज होती है। एनईपी भारत के लिए इंट्रोड्यूस हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, मतलब जो लोन दिया उसकी रिकवरी नहीं हो पाना उसके लिए विशेष तौर पे दिया गया था। अच्छा, अब ये आपका आज का क्वेश्चन है, ठीक है, मतलब ये तो है ही है क्वेश्चन। कितने आवर्स की आपकी पढ़ाई हो रही है, मतलब कितना समय अभी आप दे पा रहे हैं फिलहाल के लिए मुझे बताइए। कितने घंटे, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, ईमानदारी से, कोई ऐसा वो नहीं है कि ज़रूरी है कि ज़्यादा पढ़े, पर अपनी स्वेच्छा से मुझे बताएंगे कि कितने घंटे की अभी आपकी अध्ययन हो रहा पा रहा है। प्रियंका जी भी आ चुकी हैं हमारे बीच में। ओके अविका जी ठीक है, ओके रीना जी कोई दिक्कत नहीं है, बाद में ले लेना, ठीक है ठीक है। किरण जी ठीक है, एक घंटे हर बार, एक घंटे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कविता जी भी दो घंटे कह रही हैं। हम्म, दीपक जी सर मैं एक घंटे पढ़ता हूँ और दो घंटे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए। अरे वाह यार, बहुत बढ़िया दीपक भाई, उससे भी रिवीजन होता रहता है। चलो इसका आंसर तो आप सभी का सही जा रहा है वैसे भी, ठीक है। दो घंटे तीन घंटे भी पढ़ रहे हैं तो बहुत बढ़िया। सोनम जी बोल रही हैं दो तीन घंटे हो जाती ठीक है सोनम जी, सोहन जी, अरे वाह शिव शंकर जी, छः से सात घंटे हो जाती है, आठ घंटे, बहुत बढ़िया, अच्छी है, ठीक है। देखिए रिवीजन करना ज़रूरी होता है। जो एसएसटी है, एसएसटी का मतलब सोशल साइंस के साथ आपको चीज़ों को समझना होता है। अरे भैया बहुत बढ़िया, हाँ प्रदीप जी बढ़िया है, आठ घंटे बहुत अच्छा टाइम है, ठीक है। स्टार्टिंग देखो दो घंटे से भी कर लेते हो सुबह शाम, बढ़िया है, रिवीजन बस होता रहे। तीन घंटे समय जैसा आप काम कर रहे हैं, पर एटलीस्ट जिस दिन notification आएगा उसके पैंतालीस दिन आपको सबको आठ से दस घंटे पढ़ना पड़ेगा। अभी तो आप कितना भी घंटे पढ़िए, पर notification से जो पैंतालीस दिन बचेंगे एग्जाम की, उन उस समय आपको पैंतालीस घंटे, आठ घंटे पढ़ना पड़ेगा। अभी तो आप जैसा भी पढ़िए, पर दो से ज़्यादा पढ़िए, दो घंटे से ज़्यादा निकालिए समय। लाल पाल बाल के बारे में सुना ही होगा, क्रांतिकारी हैं। हाँ ललित जी एक घंटे इसको भी मान सकते हैं आप लोग। अब कुछ लोग जो एप्लीकेशन पे पढ़ते हैं तो वो भी काउंट करना होगा, वर्ग दो के हिसाब से टाइम दे रहे हैं, ये पूछना चाहिए मुझे, ठीक है। तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बाल लाल पाल बाल, बिपिन चंद्र पाल, ये सभी क्या थे? गरम दल के थे, नरम दल के नहीं थे। ओके, राज्य के लिए महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? अनुच्छेद छिहत्तर है जहां तक मुझे पता है। सामाजिक में राजू जी बहुत अच्छे पद आएंगे।
वन सिक्स फाइव हाँ वो अटॉर्नी जनरल है वो, सी सॉरी सॉरी वो इसका आंसर आर्टिकल है वन सिक्स फाइव। कोई बात नहीं। प्रियंका जी, जितना समय है उतना समय निकाल दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, है ना। भी मैंने कहा ना दो घंटे भी बहुत हैं अपने हिसाब से। इस क्वेश्चन में कुछ लोग ए बता रहे हैं, कुछ लोग बता रहे हैं डी, राजू जी बता रहे हैं ए। समानता लाइए, क्वेश्चन बहुत आसान है। महेश जी बता रहे हैं डी, राजू जी बता रहे हैं ए, परी जी बता रही हैं ए, अशोक जी डी। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, देश के लिए होता है जिसे कहते हैं आप महाधिवक्ता जो होता है वो राज्य के लिए होता है, सॉलिड इसे क्या बोलते हैं, एडवोकेट जनरल। और जो सॉलिसिटर जनरल होता है वो होता है देश के लिए, जिसे आप क्या कहते हैं महाधिवक्ता, उसे उनको कहते हैं ना धर धर कुछ कहते हैं, मुझे एग्जैक्ट हिंदी में याद नहीं आ रहा, सॉलिसिटर जनरल कहते हैं, हिंदी में कुछ कहते हैं उनके लिए, ठीक है। तो इनका उल्लेख किया गया है 165 में, राज्यपाल इनकी नियुक्ति करते हैं और ये सरकार की तरफ से, जैसे आपने कोई भी केस गवर्नमेंट पे किया, कुछ भी बात हुई तो ये गवर्नमेंट की तरफ से कार्रवाई कराते हैं, गवर्नमेंट के वकील कहे जाते हैं। इनका कार्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ पर है आपका, ये ये है आपका, ये कैसा क्वेश्चन है तो छोड़िए, चलिए ये बन जाएगा आप लोगों से। बाईसवां बनने मतलब ऐसा सभी करेंगे, पर वो क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप का था। बताइए निम्नलिखित में से, निम्नलिखित के मध्य एक ऐसा उद्योग का उदाहरण बताइए जो परिवार के सदस्य, दोस्त और रिश्तेदार की मदद से चलाया जा सकता है। ठीक है, एक ऐसा उद्योग जो परिवार दोस्तों की मदद से चलाया जा सकता है। बहुत बढ़िया ललित जी, ये मार्च में होगी, मार्च में। बहुत बढ़िया दीपक जी, बहुत बढ़िया प्रदीप जी, रीना जी, कृष्णा जी, अबिका जी, सरला जी, ईशु जी, प्रियंका जी, बहुत शानदार। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या है दोस्तों आप सभी का, कॉटरेज इंडस्ट्रीज जो होती है, जिसे कुटीर उद्योग कहा जाता है, ये क्या करती है, परिवार के सदस्यों के द्वारा चलाई जा सकती है। छोटा उद्योग अच्छा उद्योग होता है, बढ़िया उद्योग। राइट आंसर आपका यहाँ पर सी हो, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, तेईसवां क्वेश्चन है आपके लिए, अच्छा क्वेश्चन है, इकोनॉमी वालों के लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, जैसे कि सरला जी के लिए। चलिए, क्योंकि ये वर्ग एक से हमारे स्टूडेंट रहे हैं इकोनॉमी के समय, अब वर्ग तीन में शिक्षक भी हैं और अभी varg 2 की तैयारी भी चल रही है। वैसे उद्योग जो मशीन उपकरणों का उत्पादन करते हैं, जिसका उपभोग के उद्देश्य से अन्य सामानों का उत्पादन करने के लिए उपभोग किया जाता है। अब इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना, वैसे उद्योग जो मशीन उपकरणों के उत्पादन करते हैं और उपभोग के उद्देश्य से अन्य सामानों का उत्पादन करते हैं। इसका मतलब जैसे सपोज करिए कि आपने पैसा लिया और कुछ ऐसी चीज़ में खर्च किया कि ये सामानों का उत्पादन कर रहे हैं, इस मद में जो पैसा खर्च किया है वो सामानों के लिए महत्वपूर्ण है, उसे क्या कहेंगे? Physical goods, capital goods, consumer goods goods या फिर पेरिसेबल गुड्स। जी हाँ, अगस्त में विनोद कुशवाहा जी वर्ग तीन में संगीत और बाकी पोस्टों की एग्ज़ाम होगी, जो कि पात्रता में भी हुई थी। आपने देखा होगा वर्ग दो में जो पात्रता हुई थी, वर्ग तीन की जो होगी वो अगस्त में ही हो सकती है संभवतः। अगर पात्रता होगी तो फिर थोड़ा हो सकता है अगस्त सितंबर में हो जाए। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। मुझे उम्मीद नहीं थी क्वेश्चन पर, पर दीपक जी, रीना जी, अशोक जी, क्या शानदार आंसर दिया आप लोगों ने, बढ़िया आंसर। बबीता जी, ओके, राजकुमार जी स्वागत है आपका भी भैया। Rajkumar good evening, good evening. Pari ji, Mahesh ji, चलिए सो राइट आंसर आपका कैपिटल हो जाएगा। मतलब ये पूंजी आपने जो लगाई है यहाँ पर, इसे आप आगे के लिए खर्च करेंगे। जैसे संसाधनों में आपने बताइए, जैसे कोई मशीन ले ली आपने बड़ी, ट्रैक्टर का ट्रैक्टर ले लिया सपोज करिए, अब वो ट्रैक्टर जो है वो उत्पादन करेगा, क्या करेगा? किराया लाएगा आपके लिए, पैसा लाएगा। आपने कोई इंडस्ट्री बना ली, कोई हाउस बना लिया, सो इसे कहते हैं कैपिटल वो गुड्स, मतलब पूंजीगत वस्तुएँ जो आपको पैसा कमाने में मदद करती हैं। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा आंसर आया। हाँ, ये क्वेश्चन आ गया जियोग्राफी का। क्वेश्चन है हवा, दो तीन क्वेश्चन और करेंगे हम लोग अभी बस। हवा के प्रति इकाई भार में उपस्थित वाष्प को क्या कहते हैं? एक बार पूरा जूम करके दिखा देता हूं मैं आपको, ये लीजिए। हवा के प्रति इकाई भार में उपस्थित वाष्प को क्या कहा जाता है? हाँ बबीता जी, महान्यायवादी कहा जाता है उन्हें, सॉलिसिटर जनरल कहा जाता है वैसे। चलो अच्छा है, एक उम्मीद आ गई आप लोगों को पढ़ने की। सरकार ने अच्छा किया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। कल मैं एक काम और करूँगा, वर्ग दो का सिलेबस बड़ी पूछताछ है आप लोगों की, मैंने देखा है काफ़ी आप लोगों पूछ रहे थे, तो कल मैं क्या करूँगा, वर्ग दो का सिलेबस क्या रहेगा, पैटर्न क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें मैं कल समझा दूंगा।
राजकुमार जी एसएसटी के लिए बहुत जल्दी है भाई, वहाँ पर इतनी जल्दी शुरू, देखो वहाँ पर क्या है, कंटेंट बहुत सारा है और मैं नया डिलीवर कब करूँगा अभी बहुत जल्दी, कोई एक सब्जेक्ट में क्लियर कर लूँ और मैं रेगुलर कर लूँगा, बता दूँगा मैं आपको, चिंता मत करो। वैसे भी सारी चीज़ें पढ़ाई हुई है मेरी वहाँ पर, बहुत कम चीज़ें हैं जो नहीं पढ़ाई हैं, तो मैं और दोबारा से भी पढ़ा दूँगा जब चयन परीक्षा आएगी, notification के पहले से लाइव कर दूँगा। सो सारी चीज़ें नई सिरे से शुरुआत कर लेंगे अपन। इसके लिए राइट आंसर में आपका आएगा आंसर क्या, देखिए इसमें कन्फ्यूज़न हुई है। देखिए हवा के प्रति इकाई भार में, तो हवा ये जो वायुमंडल है इसके प्रति इकाई भार में उपस्थित वाष्प की मात्रा। अब भाई यहाँ पर जो है हमारे यहाँ से 25 किलोमीटर ऊपर जाइए तो यहाँ पर हवा में नमी पाई जाती है, तो उस नमी को आर्द्रता कहते हैं, तो सभी को पता है। अब एक होती है निरपेक्ष, एक संतृप्ति, एक सापेक्षित और एक विशिष्ट। विशिष्ट का मतलब ये होता है कि उसकी कैपेसिटी की कंपेयर में वायु हवा में दाब कितना है उसके हिसाब से निकाला जाता है, इसे कहते हैं विशिष्ट आर्द्रता। ये जब आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आएंगी कि आर्द्रता के प्रकार, वायु में जो घनाभ होता है उसके कितने प्रकार होते हैं उसे। चलिए ये क्वेश्चन भी आपसे बन जाएगा। 1961 का ये बहुत ही बड़ा अच्छा प्रोग्राम था, भारत में आयोजित सम्मेलन जिसमें आपने निरपेक्ष आंदोलन। अब देखो एक चीज़ आपको मैं बताऊं, बिल्कुल हाँ 2023 का ये पेपर नहीं है, चूँकि ये 2000 कब का पेपर है, 2018 का अभी फ़िलहाल जो आप लोग कर रहे हैं। तो काफ़ी मुझे बच्चों ने कहा कि सर ये जो पेपर में क्वेश्चन आ रहे हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन के बाहर विदेशी संगठनों के, तो ये तेईस में आ रहे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो देखो भाई साहब यहाँ पर भी ये क्वेश्चन आए हुए थे 19 वाले एग्ज़ामों में। तो ये चीज़ है कि ये पुराने पेपर जो हम कर रहे हैं ना, इसी को पैटर्न में 2023 ने फॉलो किया, और जो हमने 2023 में किए थे बहुत सारे क्वेश्चन या जो 19 के हैं वो भी आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। अब यही क्वेश्चन 2023 में भी मैंने पक करवाया था आपको, ठीक है। इसी पैटर्न को रखा जाता है। तो आपको पता होगा कि हमारे जवाहरलाल नेहरू जी की कोशिश से, युगोस्लाविया जी के राष्ट्रपति जी के कोशिश से बेलग्रेड में, ठीक है, सॉरी बेलग्रेड में नहीं, बाडुंग में, बाडुंग में 1961 में गुट निरपेक्ष सम्मेलन हुआ था। बिल्कुल जवाब सही है आप सभी का। अरे भाई क्या कर रहे हो आप लोग यार, मैंने ये आपको कितना कितना समझाया था ये सम्मेलन, गुट निरपेक्ष सम्मेलन, जिसमें ये मिस्र के राष्ट्रपति थे, युगोस्लाविया के थे और बेलग्रेड के शायद थे, बेलग्रेड के भी थे। 3 से 4 देशों ने मिलकर के 1961 में एक संगठन बनाया था, गुट निरपेक्ष संगठन, जिसकी सम्मेलन बाडुंग में हुआ था 1961 में। बबीता जी अभी उस पर मैं कुछ नहीं कह सकता, राजस्थान ने तो ख़त्म कर दिया है, मध्य प्रदेश भी ख़त्म कर ही देगा। आजीविका संप्रदाय जो है धार्मिक संप्रदाय के आचार्य का नाम क्या है? और राजस्थान ने तो कर दिया है, बस मध्य प्रदेश का नहीं पता क्या होगा। अननेसेसरी है चालीस पचास परसेंट तो। चलिए, सभी को पता है कि अशोक जी के पिताजी थे बिंबिसार। बिंबिसार जी ने आजीवक संप्रदाय को ज्वाइन किया था। इस संप्रदाय को चलाने वाले के जो गुरुजी थे उनका नाम था माखली पुत्र गोसाल। इनके लिए अशोक जी ने बराबर की गुफाएँ बिहार में बनवाई थी और इनके पिताजी को इनके धर्म में बड़ी रुचि थी और उन्होंने इनको स्वीकार किया था, ठीक है। तो माखली पुत्र गोसाल। चलिए, अब ये आज का आखिरा आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे कराने जा रहा हूँ, जो कि है ट्वेंटी नाइन बार। आज का आखिरी क्वेश्चन है, मूल शिक्षा मतलब मातृभाषा की शिक्षा के लिए सबसे पहला समर्थन किसने किया था? इसी के साथ आज की सीरीज को हम यहीं पर थोड़ा रोक लेंगे, क्योंकि आज थोड़ा प्रोग्रामिंग सारी चीज़ें हैं। मैं क्या बताऊं कि थोड़ी मेहनत दिन भर में ज़्यादा हो जाती है, थोड़ा भी क्या शादी वगैरह का प्रोग्राम भी चल रहा है हमारे मौसा जी के यहाँ पर है। तो चलिए, बीएड मान्य तो नहीं होगी राजू जी। बढ़िया आंसर, बारे वाह भाई। यॉर्कर बॉल पे सिक्स मारने का जो मज़ा है जीवन में वो कहाँ रखा। सभी ने यॉर्कर बॉल पर सिक्स लगा दिया है, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे जो संत, अरे दीपक जी भैया कहीं ऐसे बद बात करो यार। चलो ठीक है, दो तीन क्वेश्चन और करा देता हूँ, दो क्वेश्चन करा देता हूँ इसके बाद, ठीक है। दीपक जी ने कहा तो मैं करा देता हूँ, वैसे सभी लोग कहते, कोई भी कहता तो भी करा देता। दीपक जी ये मत सोचना कि सर आप मेरे लिए स्पेशल हैं, दो तीन क्वेश्चन और करा देते। चलिए, मूल शिक्षा के समर्थक महात्मा गांधी जी थे। बढ़िया क्वेश्चन आ गया है। भारत में सहकारी बैंकों के लिए बैंकिंग अधिनियम कब आया? ये सबसे ज़्यादा वीआईपी क्वेश्चन है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसी का आधार बना करके सहकारी बैंक, इसको बोलते हैं कोऑपरेटिव बैंक, जो हमारे देश में कोऑपरेटिव बैंक हैं, जो किसानों के लिए ऋण देने का काम करती हैं, जो किसानों के घर के आसपास में आपके गांव में होती होंगी। देश के एक बहुत बड़े टर्निंग पॉइंट पर ये बैंक का गठन किया गया था। बताइए। वाह भैया, बहुत सारे लोग आ गए आज तो, मज़ा आ गया। महेश जी, कविता जी, किरण जी, क्या बात है, बढ़िया जवाब, बहुत शानदार। मनोज जी, सुधा जी, सरला जी, अविका जी, महेश, कविता जी, प्रदीप जी, ललित जी, कृष्णा जी, बड़ा मज़ा आ गया इस क्वेश्चन में, बहुत बढ़िया, क्या बात है, इफेक्टिव एफिशिएंसी, बहुत शानदार। तो नाइनटीन फोर्टी नाइन में, अब यहाँ कंफ्यूजन होता है, एक तो होती है सहकारी बैंक और एक होती है राष्ट्रीयकृत bank, nationalise bank. So nationalise bank पहली बार तेरह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण, चौदह नहीं, तेरह थे। एसबीआई का सबसे पहले कर लिया था। एसबीआई का कब किया गया था? 1955 में किया था एसबीआई का। फिर उसके बाद तेरह बैंकों का किया था उन्नीस सौ उनहत्तर में किसने? इंदिरा गांधी जी ने। फिर उसके बाद किया था उन्नीस सौ बयासी में तीन छः बैंकों का। तो ये नेशनलाइज बैंक हैं और ये सरकार की कोऑपरेटिव बैंक हैं जो गाँव के विकास के लिए काम करती हैं। अगला क्वेश्चन, जिला विकास आयुक्त के पद का निर्माण किस समिति की अनुशंसा थी? बड़ा मजा आएगा। 1946, सागर जी स्वागत है। 1986 की समिति थी ये। वाह, बहुत शानदार। पचासी की, बिल्कुल। और इन्हीं की वजह से भारत में उन्नीस सौ तिहत्तर में, सॉरी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया। बिल्कुल गुड्डू यादव जी पुराने कहाँ हैं, अभी तो आपका वर्ग एक का रिजल्ट आना है पॉलिटिकल साइंस वाला। बिल्कुल ओनली एंटरटेनमेंट जी आ चुके हैं, एक भारतीय एंटरटेनमेंट जी थे और एक ओनली एंटरटेनमेंट जी आ चुके हैं। सागर जी बढ़िया, पीपिता जी बढ़िया, सबका। अरे यार क्या कर रहे हैं आप लोग भाई? मालिक मेरे, ये 1978 में बनी थी, जो आप लोग कमेंट में बता रहे सतहत्तर में बनी थी। इसने, इन्होंने कहा था दो स्तरीय होना चाहिए। इन्होंने कहा था कि गांव और जिला। आप लोग जो आंसर कह रहे हैं अशोक मेहता जी, इन्होंने दो स्तरीय बात कही थी। आप लोग मर्म को हम्म अभी भी नहीं जा रहा है, मर्म को पहचानिए ललित जी बढ़िया, किरण जी बढ़िया, एक नंबर किरण जी, कृष्णा जी एक नंबर। तो इसे कहते हैं जी हाँ मैं हूँ, जी हाँ मैं हूँ, कौन हूँ मैं? मैं हूँ डॉन। जी बी के राव समिति 1985 में ये एक समिति बनी थी। कब बनी थी? जी बी के राव समिति, बिल्कुल, बहुत शानदार। हाँ जी हाँ जी। और वन दो सौ तैंतालीस अनुच्छेद में व्यवस्था बनाई गई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। आज का आखिरी क्वेश्चन आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इसी के साथ में आज की सीरीज को हम यहाँ पर एंड करेंगे। कल फिर से मिलेंगे, पुनः मिलेंगे, फिर से मिलेंगे, मुलाकात होती रहेगी, क्योंकि हमें टिल एग्ज़ाम तक धमाधर मेहनत करनी है, हम बहुत अच्छे से करना है। कोई पढ़ाए ना पढ़ाए, यूट्यूब पर मैं हमेशा आपके साथ हूँ, ठीक है। जिनको सिलेक्शन चाहिए है उनके लिए बढ़िया जवाब। किरण जी, शिव शंकर जी, रीना जी, गुड्डू यादव जी, ललित तिवारी जी, कविता रजक जी, महेश वास्कले जी, कृष्णा आर्या जी, बबीता टेम्बरे जी।
किरण बहुत बढ़िया। चलिए तो यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत जा रही है, ये भी एक गैस है जो कम मात्रा में zero point zero three percent पाई जाती है वायुमंडल में। ऑक्सीजन पाई जाती है ट्वेंटी वन परसेंट, नाइट्रोजन पाई जाती है सेवेंटी एट परसेंट और ये पाई जाती है ज़ीरो ज़ीरो थ्री परसेंट कुछ। तो देखो भाई, यहाँ पर बात की जा रही है आप सभी से कौन सी ये ग्रीन हाउस गैस, एक सेकेंड एक सेकेंड है, ठीक है। तो इसका आंसर बहुत इजीली हो जाना चाहिए था। अरे यार भाई साहब मेरे, argon gas green house gas है, sorry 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 sorry, argon gas green house gas नहीं है। ये क्या, क्या मैं भी क्या बोल रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोगों कंफ्यूजन में। ऑक्सीजन कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, नाइट्रोजन कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, आर्गन कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, यही वायुमंडल में है सबसे अच्छी चीज़ है। सी ओ टू की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, इसी की वजह से हमारी सारी चीज़ें हो रही हैं और यही गैस सबसे प्रॉब्लम वाली गैस है। जब कार्बन डाइऑक्साइड बैठा हुआ है तो आर्गन क्या इसके सामने है। सी ओ टू तो हमारे घर परिवेश में भी चर्चा निकल जाती है ना कई बार कि भैया सी ओ टू का माहौल बने तो उठ जाना पहले ही। सी ओ टू एक मोस्ट पॉपुलेटेड गैस है और ये सबसे बड़ा ग्रीन हाउस का प्रभाव इफेक्टेड बना रही है। देखो इसकी वजह से कुछ अच्छी बातें भी हैं कि हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर मेंटेन है, कुछ निगेटिव बातें हैं कि जब ज़्यादा हो जाएगी तो नुकसान करी जाएगी। तो बस फाइनली भैया इसी क्वेश्चन के साथ आज की सीरीज को फिर यहाँ रोक देते हैं। मज़ा आया, बाकी आप लोग नए लोग आए, सबका स्वागत है, बंधन अभिनंदन है। बट ये मेंटेनेंस बना के रखना जब तक कि notification नहीं आ रहा है, एग्ज़ाम नहीं हो रहा है। ये मत सोचना कि सर अभी एग्ज़ाम कैलेंडर नहीं आया है तो पढ़ाई छोड़ दें, कम करें। दो घंटे तो मैक्सिमम पढ़िए, जिनके पास ज़्यादा समय है वो आठ घंटे पढ़िए, पर जो दो घंटे पढ़ रहे हैं और जो दस घंटे पढ़ रहे हैं वो सात दिन में कम से कम छः दिन पढ़ें। एक दिन बीच में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो भले ही छोड़ दें। कहते हैं ना regularity is the key of success. सबसे बड़ी चीज़ है आपकी रेगुलरिटी के साथ मेंटेनेंस। तो फाइनली अब समय है गुड नाइट कहने का, शुभरात्रि कहने का। बढ़िया आराम करिए, खाना खाइए, रिलैक्स करिए। कल मिलते हैं आप सभी से सुबह शाम को नौ बजे। बढ़िया मज़ा आया आज की सेशन में आप सभी के मिलने का। चलिए विदिशा से हैं, सॉरी कविता जी, सरला जी, स्वागत है आपका। कॉलोनी इंटरटेनमेंट जी, इकसठ व संविधान संशोधन, बिल्कुल भाई। सागर जी बिल्कुल बढ़िया, शुभरात्रि आपको। सरला जी, परी जी, प्रदीप जी, सुधा जी, गुड्डू यादव जी, महेश वास्कली जी, प्रदीप जी, बबीता जी, ललित जी, महेश जी, किरण जी, परी जी, दीपक मेवाड़ा जी, मनोज जी, सरला बलाबी जी, गुड्डू जी, सभी लोग, सबको शुभरात्रि, गुड नाइट, शुभ संध्या। फिर से मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे, कल मिलेंगे, नौ बजे मिलेंगे।
आइए आप सभी। अच्छा और जो लोग नए हैं जिनको नोट्स लेना है वो नोट्स लेने के लिए मैसेज स्क्रीन पर नंबर जो दिया गया उस पर कर लीजिए, और जिनको एप्लीकेशन पर पहुंचना है वो RAM SIR Indore application download कर लीजिए। ये पीडीएफ आपको वहाँ पर बिल्कुल फ्री उपलब्ध है, ये जो मैंने आपको क्वेश्चन कराए हैं तो वहाँ से भी आप आराम से पढ़ सकते हैं। साथ ही ये कोर्स है जो उसकी प्राइस है फाइव नाइन नाइन, ये फोर नाइन नाइन नहीं है। इसमें आपको नोट्स में टेस्ट सीरीज, क्लास सारी चीज़ें मिल जाएंगी और अभी बहुत जल्दी आपको लाइव सेशन भी मिलेंगे इकोनॉमी और सभी विषयों के। तो जिनको कोर्स लेना है वो RAM SIR इंदौर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है जी। जय श्री कृष्णा, जयदीप भाई, अबिका जी good night, Sarla ji good night, Deepak ji बिल्कुल शुभ रात्रि, गुड नाइट। और मनोज भैया गुड नाइट, शिवशंकर जी भैया गुड नाइट, आपको भी गुड नाइट। बढ़िया, अच्छा लगा यार आज, बहुत सही में चिल हो गया दिमाग भी। आप लोगों को इतने सारे लोग आ गए थे ना, ऐसे आप डेली आओ तो आप लोगों को भी मन लगेगा पढ़ने में, मेरा पढ़ाने में मन लगेगा, फ़ायदा दोनों का ही होगा। ऐसा फ़ायदा है कि मुझे मोटिवेशन मिलता है, ज़्यादा लोग जुड़ जाते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है कि चलो पढ़ाना चाहे दो लोगों को हो चाहे दो दो सौ लोगों को है, तो जितने ज़्यादा लोग पढ़ेंगे उतना अच्छा रहता है कि चलिए मेहनत ज़्यादा लोगों तक पहुंच रही है हमारी, है ना। ये ऑनलाइन में ये रहता है, वो ऑफलाइन तो जितनी सीट होंगी उतना ही बैठेंगे लोग। ओके ठीक है जी, अब नए लोग जो आए हैं वो डेली आएंगे कल से नौ बजे। ठीक है, गुड नाइट फाइनली सभी को, everyone good night. Jeena ji sir कल कॉल मैसेज में ऑफिस का नंबर है, वहाँ पे ऑफिस में मैं बात कर लूँगा। ऑफिस में आप बोल दीजिएगा सर से बात करनी है, क्योंकि वो ऑफिस का नंबर है मेरे। Okay good night. Reena ji जी नहीं, कोर्स है आपका फाइव नाइन नाइन में, ये ऑफ़र का बैनर है इसलिए बैनर में दिख रहा होगा मेरे। फाइव नाइन नाइन का कोर्स है आपका। जय Shri Ram Kiran ji good night. Finally last good night for everyone, now class is off.